Hello friends, kitchen by Snehal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ
aloo gobi की रेसिपी। ये aloo gobi को हम बिना प्याज लहसुन के बनाएंगे और बनाने में ये बहुत ही आसान है, बहुत कम समय में और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी के लिए।
रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
aloo gobi की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले गैस पे कुकिंग पैन को गर्म कर लेंगे और जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा इसमें हम तकरीबन डेढ़ बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल के गर्म होते ही हम यहाँ पे राई डाल देंगे। तो यहाँ पे एक चौथाई छोटे चम्मच राई का इस्तेमाल करें और यहीं पे एक चौथाई छोटे चम्मच हम जीरा डाल देंगे। तो यहाँ पे राई जीरा को अच्छी तरह से पक जाने दे तेल में। जैसे ही राई जीरा थोड़ा सा चटक जाएगा इसमें हम हींग डाल देंगे। तो यहाँ पे एक चौथाई छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम हींग का इस्तेमाल करें और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से इस तरह से मिला देंगे हम। जैसे ही ये राई जीरा हींग पक जाएगा इसमें हम ये आलू डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे साइज़ के आलू को इस तरह से मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट करके इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे ये आलू डाल देती हूँ मैं और आलू को हम इस तरह से इस तड़के में मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आप गैस का फ्लेम मीडियम रखें और मीडियम फ्लेम पे आलू को दो तीन मिनट के लिए इस तरह से फ्राई कर ले। तो यहाँ पे बीच बीच में इस तरह से इसे चम्मच से हिलाते रहे और इसे दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर ले। दो तीन मिनट में जैसे ही हमारे आलू फ्राई हो जाएंगे इसमें हम ये गोभी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने ये दो सौ ग्राम गोभी का इस्तेमाल किया है जिसे मैंने इस तरह से मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे इसे डाल देती हूँ मैं इस आलू के साथ और यहाँ पे हमें मीडियम फ्लेम ही रखना है गैस का और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे आलू के साथ ये गोभी को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे हम। तो इस तरह से इसे चलाते हुए मिक्स कर दें एक बार। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक्कन रख के पकाएंगे। तो यहाँ पे इसे ढक्कन रख के तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए पका ले। तो यहाँ पे तीन चार मिनट के बाद ये ढक्कन उठाया मैंने और आप देख सकते हैं हमारी aloo gobi जो है बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई होके रेडी हो गई है तेल में। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है इसे पकाते समय। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें सूखे मसाले डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई छोटे चम्मच के करीब हल्दी पाउडर यूज़ किया है, एक छोटा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज़ करें, एक छोटा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर का यूज़ करें और यहीं पे डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे आप आपके स्वाद के अनुसार नमक का इस्तेमाल करें और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से इसे सूखे मसालों को मिला दें। यहाँ पे हमें सूखे मसाले डालने के पहले गैस का फ्लेम लो कर देना है और लो फ्लेम पे ही हम सूखे मसाले डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम यहाँ पे ऑल टुगेदर गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पे इसे ढक्कन रख के पकाएंगे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन रख के इसे तकरीबन चार मिनट के लिए छोड़ दिया है और चार मिनट के बाद ये ढक्कन उठाया मैंने। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो हमारी सब्ज़ी है वो पूरी तरह से अभी तक पकी नहीं है। तो अब हम इसे ढक्कन रख के फिर से पका लेंगे। तो यहाँ पे आप सात से आठ मिनट के लिए ऐसे ही इसे छोड़ देंगे तो ये जो सब्ज़ी है वो डेफिनेटली जल जाएगी। तो बीच बीच में आप इसे इस तरह से खोल के चलाते रहे। तो तकरीबन और पाँच मिनट के लिए मैंने इसे पका लिया है। तो टोटल यहाँ पे मैंने इसे नौ मिनट के लिए पकाया है और आप देख सकते हैं कि ये हमारी जो सब्ज़ी है बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गई है। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये गोभी बहुत ही आसानी से टूट रही है।
और यहाँ पे ये आलू को भी एक बार चेक कर लेती हूँ मैं। तो ये देखिए आलू भी बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गए हमारे। तो अब हम इसे एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे और ये हमारी जो aloo gobi की सब्ज़ी है बिल्कुल रेडी है। तो लास्ट में इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पे गरम मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो, पर मैंने यहाँ पे गरम मसाले का यूज़ नहीं किया है। बस एक बार धनिया पत्ता डाल के इसे एक बार इसी तरह से मिक्स कर दे और गैस का फ्लेम बंद करके हम इसे ले चलेंगे सर्व करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसे एक सर्विंग बाउल में सर्व कर दिया है। आप चाहे तो इस सब्जी को रोटी, फुल्का, पूरी, राइस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।
आज की रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और रेसिपी ट्राई करने के बाद अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।